एक राजा था वे बैसाख महा में प्रति दिन ब्रह्म महूरत में उठकर गंगा जी में स्नान करता था राजा का आदेश था कि मुझसे पहले गंगा जी में कोई भी स्नान नहीं करेगा राजा जब गंगा जी में स्नान करने जाते तो उन्हें प्रति दिन शान्त जल के स्थान पर हिलता हुआ हल्चल युक्त जल दिखाई देता था राजा को संदे होता था कि निश्चे ही मुझसे पहले कोई प्रति दिन गंगा जी में स्नान करता है इसलिए राजा ने नदी के तड़ पर पहरेदार बिठा दिये गंगा जी के तड़ पर एक व्रिक्ष था उस पर एक बंदरिया रहती थी वहप रहती दिन राजा के स्नान करने से पहले ही स्नान करके व्रिक्ष पर चड़ कर बैठ जाती थी इस प्रकार होते होते पूरा बैसाख महा व्यतीत हो गया किन्तु अंतिम दिन राजा के सिपाही ने देख लिया और उस बंदरिया को पकड़ कर राजा के पास ले गए और कहा कि यह बंदरिया आप से पहले प्रतिदिन गंगाजी में स्नान करती है उधर राजा की प्रतिग्या थी कि यदि कोई बीस्त्री मुझसे पहले स्नान करती होगी तो मैं उससे विवा कर लूँगा इसलिए राजा को उस बंदरिया के साथ विवा करना पड़ा बैसाख स्नान के पुन्य से बंदरिया के गर्ब ठैर गया और नौ महीने पूर्ण होने पर बंदरिया ने राजा से पूछा कि शिशु जर्म के समय मुझे क्या करना चाहिए तब राजा ने महल में एक घंटी लगवा दी और बंदरिया के गर्ब का समाचार सुनकर अन्य राणिया मन ही मन उस बंदरिया से इश्या करने लगी और भावी संतान का नाश करने हे दू विविन योजनाये बनाने लगी घंटी लगी देखकर एक राणी ने बंदरिया से इसका कारण पूछा तो बंदरिया ने सम्पूर्ण विर्तांत बता दिया रानी ने बहकाया कि एक बार घंटी बजा कर तो देख लो कि राजा आते भी हैं या नहीं आते हैं बंदरी ने घंटी बजाई तो राजा दोड़ कर महल में आये और घंटी बजाने का कारण पूछा इस पर बंदरिया ने उत्तर दिया कि मैंने तो रानियों के कहने पर घंटी बजाई थी तब रानियों ने कहा यह तो एक पशू है और नैजाने कितनी बार घंटी बजाती रहेगी इस परकार कहे कर उन्होंने घंटी को हटवा दिया कुछ दिनों बाद बंदरी ने शिशू को जनम दिया, उसने अन्य रानियों से पूछा कि मैं क्या करूँ, तब रानी ने कहा कि तुम आँखों पर पट्टी बान कर सो जाओ, बंदरी के बैसाख महा के पुन्य के परताब से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ था, शिशू क और उस शिशू के स्थान पर एक पत्थर रख दिया, और राजा को कहलवा दिया कि बंदरिया ने एक पत्थर को जनम दिया है, राजा ने सुना, तो उसने भी संतोश कर लिया, कि जब दूसरी रानियों के संतान नहीं है, तो यह तो एक पशू है, इसके क्या संतान होगी, उधर दासी ने उस सुन्दर शिशु को नदी में ने बहा कर कुमहार के खंदर में रख दिया दूसरे दिन कुमहारिन और कुमहार खंदर में आये तो वहां एक सुन्दर शिशु को रोते हुए देखा कुमहार कुमहारिन के भी कोई संतान नहीं थी उन्होंने उस शिशु को भगवान द्वारा भेजी गई फेट माना और बड़े प्रेम से शिशु का पालन पोशन करने लगे कुछ बड़ा होने पर बालक को ग्यात हुआ कि वह रानी बंदरिया का पुत्र है उसको रानियों ने मरवाना चाहा था एक दिन वह बालक कुमार के बनाए हुए मिट्टी के हाथी और घोड़े लेकर पंगट पर जा बैठा और दासियों को देखकर कहने लगा आऊ रे मेरे मिट्टी के घोड़े मेरे मिट्टी के हाथी पानी पीओ तब दासियों ने ये बात सुनी तो वे हसने लगी और बोली अरे मुर्ख कहीं मिट्टी के हाती गोड़े भी पानी पीते हैं क्या इस पर उस बालक ने कहा कि कहीं बंद्रिया के पत्थर जनम लेता है क्या उस बालक की यह बात सुनकर दासियों ने जाकर महल में रानियों से यह बात कही तब रानियों ने दूसरे दिन विश मिलाकर लड्डू भेश दिये और इश्वर की करपा से वह जहरीले लड्डू गौंद और बदाम के हो गए और उन लड्डूओं को खाने से लड़के की मृतियों नहीं हुए यह समाचार दासी ने रानि को कहा तो रानि ने राजा से कहकर कुमार को देश निकाला दिलवा दिया और कुमार बन में रहने लगा तद पश्चात अगले वर्ष चैत्र महा में माता गंगौर के पूजन का दिनाया तो वे बंदरी का पुत्र 108 करवे और 108 गोली लेकर और घड़े में पानी भरकर बगीचे के बाहर बैठ गया उधर राजा की और साहुकार की पुत्रियां गंगौर बनाने के लिए मिट्टी लेने के लिए आई और बगीचे में खेलने और जूलने लगी इस कारण कुछ समय बाद उन्हें प्यास लगी तब उन्होंने उस बंदरिया के पुत्र से जल पिलाने के लिए कहा तो पालक ने उत्तर दिया कि मेरे पास एक गोली है उसे खाते जाओ और मेरे चारोर फेरे लगाती जाओ तब मैं तुम्हें जल पिलाओंगा इस पर पहले तो कन्याओं ने मना किया परन्तु तेज प्यास लगने के कारण वे मान गई इस परकार गोली खाने और उस युवक के साथ फेरे लेने से वे गर्ववती हो गई बाद में जब उनके माता पिता को ये ग्यात हुआ तो वे सभी कुम्हार के पास आए और संपूर्ण वरतांत सुनाया और कहा कि तेरे पुत्र ने हमारी कन्याओं से विवा किया है अब तुम्हें इन्हें अपने पास रखना होगा तब कुम्हार ने निर्धन होने के कारण ऐसा मर्थता व्यक्त की दो कन्याओं के माता पिता ने बहुत सारा धन देकर अपनी कन्याओं को कुमहार के घर विदा कर दिया और कुमहार के घर 108 भुएं आ गई और कालांतर में उसके 108 ही पोते हुए कुमहार ने समस्त नगरी को भोजन हेतु आमंतरित किया और राजा को भी बुलावा भेजा राजा के यहां से रानी बंदरिया के अतिरिक्त सब भोजन के लिए पधारे तब राजकुमार राजा की आग्या लेकर बंदरिया को लेने रत और पाल की लेकर गया और लाकर सभा में सबसे उचे स्वान आसन पर बिठाया राज कुमार ने अपनी सभी पतनियों को समझा दिया था कि बंदरिया मुझे जन्म देने वाली माता है एक-एक बहुरानी बंदरिया के चरन स्पर्ष करती गई और एक-एक सोने का सिक्का और पोते को गोध में देती गई जब राजा और अन्य राणियों ने यह सब देखा तो कुमार के पुत्र से इसका कारण पूछा राणियों को तो संदे पहले से ही था कि है अवश्य ही बंदरिया का पुत्र है इसलिए राणी और रूटकर राजा से कहने लगी कि कुमहार के पुत्र ने हमारा अपमान किया है और बंदरिया का सम्मान किया है हम सब लोट कर जा रही है उधर राजा को पुत्र के जनम का संपूर्न रहस से ग्यात हो गया था इसलिए उन्होंने रानियों को देश निकाला दे दिया और अपनी सभी पुत्रवधू और पौत्रों को लेकर महल में आ गया और राज कुमार का राज तिलक हुआ कुमार कुमार इनको राज कुमार ने महल में रहने के लिए निवेदन किया परंतुवे नहीं माने तो राजा ने उन्हें धेर सारा धन दे दिया बैसाक स्नान का इतना मैध्व है तो सबको बैसाक स्नान करना चाहिए बंदरी ने बैसाक स्नान किया तो उसे राजा का राज्य, पोत्र, बहुएं सब कुछ प्राप्थ हुआ इश्वर जैसी बंदरिया को पुन्य मिला ऐसा सभी को देना इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुँचा कर तर्म लाब प्राप्त कर सकें